प्यार के मामले में और शादी के मामले में ये एनिमे जो है वो सबसे ज़्यादा फास्ट है। मैंने आई थिंक किसी भी एनिमे मूवी या Anime Series में इतनी तेज प्यार होते और शादी होते कभी नहीं देखा। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ TONIKAWA या फिर कहूँ इसका जो इंग्लिश नेम है over the moon for you anime series के बारे में। टोटल इसके अंदर बारह एपिसोड है और ये सीरीज कब खत्म हो जाती है यार इसका पता ही नहीं चलता। अब इसकी कहानी के बारे में बात कर लेते हैं। एक लड़का होता है जिसका नाम होता है Nasa. हाँ हाँ, ये इसी का नाम जो है वो अमेरिकन एजेंसी जो है Nasa स्पेस एजेंसी, उसी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। काफी सारे लोग इसका मजाक भी उड़ाते हैं। तो ये लड़का एक दिन एक लड़की से मिलता है या फिर कहूं उससे मिलता नहीं, उसको वो देखता है और उसको देखते ही पहली नजर में मतलब मैं क्या कर रहा हूं, इससे प्यार हो जाता है। और जैसे ही प्यार हो जाता है तो इसको इससे बात करने के लिए, इस लड़की से बात करने के लिए रोड क्रॉस कर रहा होता है, तभी इसको एक ट्रक आके टक्कर मार देता है और ये लड़की इसको बचा लेती है। अब देखो यार, मैं तुमको एक बात बता देता हूँ, तुम ये रियल लाइफ में मत करना, क्योंकि यार तुम अगर किसी लड़की, तुम्हें कोई लड़की क्यूट लगती है जो बहुत ज्यादा क्यूट होती है, मतलब ये क्यूट थी इसके अंदर, जो तुम्हें बहुत ज्यादा क्यूट लगती है और तुम उससे बात करने के लिए आगे बढ़ते हो और तुम्हें कोई टक्कर मार के चला जाता है तो वो लड़की तुम्हें बचाने नहीं आएगी। तो भाई साहब अपनी अपनी जान का ना खुद रखवाली करो, ये सब चीजें सिर्फ काल्पनिक दुनिया में रहने दो। तो अब ये Nasa जो है वो इस लड़की से, आई थिंक मैंने आप लोगों को इस लड़की का नाम नहीं बताया, इस लड़की का नाम है Tsukasa, I think जो आ रहा होगा यार वहां पे देख लेना यार, मुझसे प्रोनाउंसिएशन नहीं हो रही इस नाम की। तो Nasa भाई साहब पूरा अपना चमड़ी, आई मीन ये जो है वो इस लड़की को बहुत ज्यादा पसंद करने लग जाता है। पसंद उसी वक्त जैसे ही देखता है, लव एट फर्स्ट साइट इसको वहां पे हो जाता है। और ये लड़की को कहता है आई लव यू, मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। और लड़की भी कहती है कि ठीक है, अगर तुम मुझसे प्यार करता है तो देख मुझसे पहले शादी करनी पड़ेगी तब मैं तुझसे प्यार करूंगी। मतलब ये कौन सी कंडीशन हुई? तो भाई लड़का जो है उसको एकदम इतनी क्यूट लड़की मिल रही है तो यार ये कहाँ पीछे हटने वाला था, एकदम से झटने हाँ बोल देता है, कहता ठीक है यार अपना क्या है, वेले इंसान है, कर लेते हैं शादी। तो इन दोनों के बीच में जब ये बात होती है तो लड़की फिर गायब हो जाती है कुछ सालों के लिए, और इसको दो या तीन साल बाद Nasa से आके मिलती है। जब ये Nasa अठारह साल का होता है और ये लड़की जब सोलह साल की होती है तब ये दोनों दूसरी बार मिलते हैं और दूसरी बार ये, ये मतलब साइन कर लेते हैं एक एग्रीमेंट पे, दोनों शादीशुदा मतलब जोड़ा एक कपल बन जाते हैं। और ये सारा का सारा सिर्फ और सिर्फ एक ही एपिसोड में हो रहा है, इसके दूसरे एपिसोड में भी नहीं हो रहा। मतलब कि पूरे पहले एपिसोड में ये मिले, काफी टाइम बाद उनका भी दिखा दिया, लास्ट में इन्होंने शादी भी कर ली। मतलब इतनी तेज Anime Series, मैंने सच कह रहा हूँ, जिसमें प्यार भी हुआ, शादी भी हुआ, झट मंगनी पट प्यार, <laughs> यार ये वाली चीज मैंने पहली बार किसी एनिमे मूवी मतलब Anime Series में देखी है। अब देखो इन दोनों की लाइफ में क्या अप एंड डाउन्स आते हैं। वैसे डाउन्स तो कुछ नहीं आते, अप ही अप आते हैं। मैं कोई स्पॉइलर नहीं दे रहा हूँ, अभी आने वाले टाइम में जो इसके वीक पॉइंट है मैं उसी के बारे में बात करूंगा तो आप लोगों को पता चल जाएगा। अब देखो इनकी लाइफ में क्या अप एंड डाउन्स आते हैं, तो उसके लिए तो आप लोगों को ये Anime Series देखनी पड़ेगी। और अगर मैं इसके बात करूं क्या इसमें पॉजिटिव चीजें हैं और क्या इसमें नेगेटिव चीजें हैं, तो सबसे पहले इसके नेगेटिव चीजों की बात करूं तो वो ये है कि जो इसके एनिमे कैरेक्टर हैं उसके साथ जो उनकी स्टोरी दिखाई जाती है, मतलब उनकी दिखाई नहीं जाती, तब उनसे हम अच्छे से कनेक्ट नहीं हो पाते, जिस कारण हम इस Anime Series को अच्छे से एंजॉय नहीं कर पाते हैं। और जो लड़की है तो उसका फिर से यार नाम नहीं लिया जा रहा मुझसे, सॉरी, जो ये लड़की है अब इसने शादी के लिए तुरंत हाँ क्यों की और इसने कहा ही क्यों, क्यों सबसे पहले प्रपोजल दिया कि अगर मुझसे शादी करो, क्या रीजन था। मैं सच कहूं मेरा इंटरेस्ट क्रिएट हुआ था फर्स्ट एपिसोड से, क्योंकि इसने जैसे ही इनको कहा कि मैं शादी करूंगी जब तुम मुझसे प्यार करेगा, आई मीन नहीं मैं कुछ उल्टा बोल रहा हूं, अगर मैं मतलब तुम शादी करोगे तब मैं प्यार करूंगी, तब उसने ऐसी कंडीशन रखी थी। तो मैंने सोचा था यार कोई ना कोई तो राज होगा, कुछ अलग होगा, सुपर नेचुरल होगा, कुछ तो ऐसा होगा, बट नहीं यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। हमें बिल्कुल एक सिंपल सी, सिंपल सी बिलो दी एवरेज हम कह सकते हैं, ऐसी स्टोरी चलती है। और साथ ही साथ इसमें हमें कोई भी टर्न एंड ट्विस्ट हमें देखने को नहीं मिलते। हाँ छोटा मोटा एक बिल्कुल सा जो इस लड़की की जो एक फ्रेंड होती है चितोसी, चितोसी शायद उसका नाम होता है, तो वो आके इन दोनों की शादी तोड़वाना चाहती है, बिल्कुल मतलब तो नाम नाम से तोड़वाना चाहती है, उसको देखकर लगता नहीं है सीरियस है। और अगर इसके जॉनर की बात करूं जिसमें रोमांस और कॉमेडी लिखी गई है, तो रोमांस तो मैं कहूंगा यार बिल्कुल नाम मात्र के बराबर था, मतलब थोड़ा बहुत ही था, थोड़ा बहुत भी मतलब उसको क्या कह सकते हैं हम रोमांस। और कॉमेडी, कॉमेडी तो यार बहुत ज्यादा कम थी, मतलब रह रह के एक आधे एपिसोड में थोड़ी बहुत हंसी आ जाती थी, वरना इसमें हंसी नहीं आती थी। और अगर मैं बात करूं इसके पॉजिटिव पॉइंट की, तो मैं ये कहूंगा कि बहुत ज्यादा लाइट हार्ट एक Anime Series है जिसमें रोना नहीं पड़ेगा आप लोगों को, एक अच्छी थोड़ा बहुत आप हल्के फुल्का हंस भी लोगे, एक बहुत सुंदर एक एनिमेशन के साथ आपको हल्की फुल्की कॉमेडी इसमें देखने को मिल जाएगी। और मैं ये सजेस्ट करूंगा उन लोगों को जो एनिमे देखने की सोच रहे हैं, जो सोच रहे हैं कि हाँ यार कोई एक ऐसी एनिमे देखी जाए जिसको हम आप एनिमे से थोड़ा कनेक्ट हो पाए, तो शायद उनको ये Anime Series पसंद आ सकती है। और बाकी जो एनिमे लवर हैं तो यार मुझे तो लगता है कि उनको डिसअपॉइंट ही करेगी, क्योंकि इसमें जैसा हमने सोचा था, जैसा हमने क्या, जैसे मैंने सोचा था कि यार इसमें ऐसे टर्न एंड ट्विस्ट आएंगे, कुछ अलग सा मिलेगा, कुछ इंटरेस्टिंग क्रिएट होगा, तो वो सब चीजें नहीं है यार। बिल्कुल एकदम दोनों की शादी होती है, दोनों में बस हाँ कि बेड बड़ा लेना छोटा, क्या बात कर रहा हूँ, मतलब जो होता है ना पति पत्नी जब आते हैं तो दो टीनेजर होते हैं, तब उनके बीच में कैसे वो एक दूसरे को अंडरस्टैंड करते हैं, मतलब इतना भी गहराई से नहीं दिखाया गया, सिर्फ ऊपर ऊपर से टीवी लेना है, आ, मतलब एक बड़ा घर लेना है, बस बिल्कुल नॉर्मल सा यार, ऐसा कोई इंटरेस्ट उसमें क्रिएट नहीं हो पाता। तो आपको बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट करेगी, मुझे बहुत ज्यादा की मैंने सच में। फिर भी मैंने मुझे मैं जब कंप्लीट कर ली थी पाँच छह एपिसोड तक, जब इसमें कुछ भी नहीं आ रहा था, मैंने सोचा यार चलो छह एपिसोड ही बचे हुए हैं तो ये भी देख लेते हैं, तो साथ ही देख लिए थे मैंने इसके बारह के बारह एपिसोड, वरना मुझे पहले से पता होता कि इसके अंदर ऐसा है तो मैं इसको बिल्कुल भी ना देखता। फिर भी मेरी तरफ से मैं ये कह सकता हूँ कि यार हम वन टाइम वो शायद आप लोग देख सकते हो। आ, मेरी तरफ से इस Anime Series को मैं देना चाहूंगा four point five out of ten sir. अगर किसी ने Anime Series देख ली तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी, अगर जिन्होंने नहीं देखी तो मैं ये कहूंगा अगर आप बिगिनर हैं तो बेशक देखो, आपको अच्छी लग सकती है। और अगर आप बहुत ज़्यादा एनिमे देखते आ रहे हैं तो बेशक आप लोग इसको स्किप कर सकते हैं। मेरे हिसाब से वन टाइम वॉच है या नहीं भी है यार। बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।